फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे IPO के बारे में, Initial Public Offering. जब कोई कंपनी share market में पहली बार लिस्ट होती है और आम निवेशकों के लिए अपने share को ओपन करती है तो उसे IPO कहा जाता है। IPO क्या है, किस प्रकार से IPO में निवेश किया जाता है, IPO के बारे में कंप्लीट डिटेल आज इस वीडियो में हम जानेंगे। मैं पीसी उपाध्याय, digital duniya A2Z में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अगर आप share market में पहली बार निवेश करना चाहते हैं तो IPO आपके लिए एक बहुत अच्छा माध्यम हो सकता है। IPO क्या है, किस प्रकार से IPO काम करता है, कैसे IPO में निवेश किया जाता है, ये सब आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं IPO क्या है।
देखिए, IPO का फुल फॉर्म होता है Initial Public Offering. देखिए, IPO क्या होता है, जब कोई कंपनी stock market में अपने share को पहली बार लॉन्च करती है तो उसे कहा जाता है IPO. और ये किसके लिए जारी किया जाता है? इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए। और देखिए फिर इसकी क्या प्रक्रिया होती है। An IPO is underwritten by one or more investment banks who also arrange for the shares to be listed on one or more stock exchanges. तो वो कंपनी किसी इन्वेस्टमेंट बैंक के माध्यम से स्टॉक एक्सचेंजेज में उस share को लिस्टेड करवाती है और इसके लिए एक प्रक्रिया होती है जिसे अंडर रिटर्न प्रक्रिया कह, कहते हैं। इसके बारे में अभी हम आने वाले वीडियो में जानेंगे। तो देखिए एक दूसरी परिभाषा देखते हैं हम IPO की। Initial public offering is a process by which a private company can go public by sale of its stocks to general public. जब कोई कंपनी अपने share को आम जनता के लिए पब्लिक में ओपन कर देती है स्टॉक्स के माध्यम से तो उसे कहा जाता है IPO. और देखिए the company which offers its shares known as an issuer, जो ये जारी करती है उसे इश्यूअर कहा जाता है, does so with the help of investment banks. और ये कार्य वो कंपनी किसके माध्यम से करती है? इन्वेस्टमेंट बैंक के माध्यम से। इन्वेस्टमेंट बैंक क्या होते हैं अभी हम इसके बारे में बात करेंगे। After IPO the company shares are traded in an open market. जब ये IPO जारी हो जाता है तो उसके बाद उस कंपनी के share जो ओपन मार्केट होता है, share market होता है, उसमें ट्रेड करने लग जाते हैं। तो देखिए IPO क्या होता है और उसके बाद हम जानेंगे fpo क्या होता है। तो जब कोई कंपनी पहली बार पब्लिक के लिए अपने share को ऑफर करती है तो उसे कहा जाता है IPO, Initial Public Offering. और यही प्रक्रिया जब आगे अपनाई जाती है दूसरी बार या तीसरी बार तो उसे कहते हैं fpo। fpo का फुल फॉर्म है फर्दर पब्लिक ऑफरिंग या फॉलो अप पब्लिक ऑफरिंग। तो यहाँ पर अभी हम बात करेंगे IPO की। तो देखिए एक उदाहरण से हम इसे समझते हैं। माना एक कंपनी है एबीसी कंपनी। तो देखिए पहली स्टेज क्या होगी इस कंपनी की, जब भी कोई कंपनी खड़ी होती है तो उस कंपनी में कुछ लोग पैसा लगाएंगे तो वो क्या कहलाते हैं, share होल्डर्स। जैसे कौन होगा, उस कंपनी का मालिक होगा, उसके फैमिली मेंबर्स होंगे या उसके कोई मित्र हो सकते हैं। तो पहली स्टेज में जब कोई भी किसी भी प्रकार की कंपनी स्टार्टअप करती है, शुरुआत करती है, तो उसमें पैसा लगाने वाले जो व्यक्ति होते हैं उस समय उसके जो share होल्डर होते हैं वो केवल वो लोग ही होते हैं। फिर अगली स्टेज क्या होती है, जब कंपनी थोड़ा ग्रो करने लग जाती है तो उसमें जो share होल्डर्स होते हैं कौन होते हैं, कुछ एंजल इन्वेस्टर होते हैं। क्या होते हैं एंजल इन्वेस्टर? देखिए An angel investor is usually a high net worth individual who funds startups at the early stages. Angel investor कौन होते हैं? जिनके पास बहुत बड़ी मात्रा में पैसा होता है और वो जब कोई भी स्टार्टअप होता है, कोई भी कंपनी होती है तो उसको फंड के माध्यम से मदद करते हैं और उसके वो share होल्डर बन जाते हैं। तो इस प्रकार से दूसरे स्टेज में share होल्डिंग किसके पास होती है? एंजल इन्वेस्टर्स के पास। इसके बाद एक थर्ड स्टेज होती है उस कंपनी की, उसमें share होल्डर्स कौन होते हैं? जब कंपनी थोड़ा और ग्रो करती है तो उसमें कुछ कैपिटल फर्म्स होती हैं या कुछ प्राइवेट इक्विटी फर्म्स होती हैं जो कि उसमें अपना पैसा निवेश करती हैं और उसके share होल्डर्स बन जाते हैं, उसके share धारक बन जाते हैं। तो ये तो थी तीन स्टेज। अब अगर कंपनी को और ज़रूरत होती है पैसे की किसी भी कारण से, तो फिर वो क्या करती है, IPO को लेकर के आती है, जिसे कहते हैं initial public offering. तो फिर कंपनी stock market में लिस्टिंग कर लेती है और इसके बाद इसके जो share होल्डर होते हैं वो हो जाते हैं रिटेल इन्वेस्टर, आम जनता भी उसकी share होल्डर बन जाती है। अब देखिए हम बात करते हैं what is the purpose of an IPO. कोई भी कंपनी IPO को लेकर के क्यों आती है? तो देखिए इसके बहुत सारे कारण हैं। सबसे पहला कारण तो है वो अपने जो कंपनी के जो फंड है उसको ग्रो करना चाहती है। दूसरा है वो अपनी लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए, उसको जो पैसा चाहिए अपनी बिजनेस को चलाने के लिए, उसके कारण भी अपने शेयर्स को बेचती है। और तीसरा हो सकता है उसके कुछ डेट्स हो सकते हैं, कुछ उसके कर्ज हो सकते हैं। देखिए रेज कैपिटल पहला कारण है, उसके जो उसकी कैपिटल है उसको बढ़ाने के लिए, क्योंकि अगर आम जनता के लिए IPO लाया जाएगा और आम जनता share market में उसके शेयर्स को लेना प्रारंभ कर देगी तो उनका जो कैपिटल है वो बढ़ जाएगा। या उसके कोई कर्ज ऐसे हैं जिनका वो भुगतान नहीं कर पा रही है तो उसके लिए भी वो अपने शेयर्स को बेच सकती है। फंड ग्रोथ इनिशिएटिव्स और अपने फंड को बढ़ाने के लिए, साथ ही रेज their public profile और आम जनता में अपनी कंपनी को share करने के लिए या आप कंपनी में अपने share को बढ़ाने के लिए, अपनी कंपनी की ग्रोथ करने के लिए भी IPO लाए जाते हैं। तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं IPO को लाने के। तो देखिए अब हम बात करते हैं IPO में कौन-कौन सम्मिलित होते हैं। तो पहला जो होता है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं, जैसे कि mutual funds होते हैं, पेंशन फंड्स होते हैं। दूसरा है रिटेल इन्वेस्टर्स, यानी कि एक आम निवेशक जैसे कि हम और आप। तो IPO की प्रोसेस क्या होती है, देखिए शॉर्ट में हम इसे समझ लेते हैं। तो सबसे पहले होता है हायर एंड मर्चेंट बैंक या इन्वेस्टमेंट बैंक। अभी हम बात कर रहे थे इन्वेस्टमेंट बैंक या जिसे मर्चेंट बैंक भी कहा जाता है। इस समय बहुत सारे बैंक जैसे आईसीआईसीआई, एचडीएफसी बैंक, बहुत सारे प्राइवेट और सरकारी बैंक भी मर्चेंट बैंक या इन्वेस्टमेंट बैंक के रूप में कार्य करते हैं। ये जो बैंक हैं इनकी एक अलग ब्रांच होती है जिसके माध्यम से वो किसी भी कंपनी की लिस्टिंग में मदद करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी कंपनी एक मर्चेंट बैंक को ढूंढती है। उसके बाद देखिए जो दूसरी प्रोसेस है फाइलिंग या अंडर राइटिंग की, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है। तो जब कंपनी किसी मर्चेंट बैंक या किसी भी इन्वेस्टमेंट बैंक से करार करती है तो उस समय वो बैंक, जैसे कि कोई कंपनी, अभी हम एबीसी कंपनी की बात कर रहे थे, अगर वो एक हज़ार करोड़ रुपए share market में IPO के माध्यम से 1000 करोड़ के share लाना चाह रही है तो ये कंपनी उसको अंडर राइटिंग गारंटी देती है कि हम 1000 करोड़ के जो IPO हैं, आपके जो शेयर्स हैं, इस पैसे को आपको दिलवाएँगे। और अगर ये टारगेट पूरा नहीं हो पाया तो बैंक खुद भी उसमें अपनी तरफ से हेल्प करेगा। तो इस प्रकार से यह एक बॉन्डिंग हो जाती है उस बैंक और कंपनी के माध्यम से। तो ये फाइलिंग की प्रक्रिया होती है। इसके बाद तीसरी जो होती है प्राइसिंग। तो प्राइसिंग देखिए, अभी हमने बात की 1000 करोड़, एबीसी कंपनी 1000 करोड़ के शेयर्स अगर लाना चाहती है तो कितने share वो उसके लिए लाएगी और उसका share का प्राइस क्या होगा और उसका लॉट साइज क्या होगा। देखिए ये भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप IPO में निवेश करना चाहते हैं तो एक लॉट साइज होता है। माना वो कंपनी दो सौ रुपये का एक share निर्धारित करती है और लॉट की साइज 25 कर देती है, तो आपको 25 इंटू दो सौ बराबर पाँच हज़ार रुपये कम से कम उसमें निवेश करना पड़ेगा, तभी आपको ये IPO में आप निवेश कर सकते हैं। दूसरा होता है प्राइस बैंड। तो प्राइस बैंड क्या होता है, देखिए अगर कंपनी दो सौ रुपये में उस share को लिस्टिंग करती है तो वो तो प्राइस बैंड नहीं कहलाएगा, लेकिन अगर 180 से दो सौ रुपये के बीच में निवेश उस प्राइस को निर्धारित करती है तो आपको 180 से 200 के बीच में कहीं पर भी आपको वो share मिल सकता है। तो इसे कहा जाता है प्राइस बैंड। और जो इसके बाद चौथा जो होता है डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन अर्थात इश्यू, जो ये पब्लिक इश्यू होता है इसको मार्केट में लॉन्च कर दिया जाता है। जब तीन प्रोसेस पूरी हो जाती हैं तो देखिए पहली क्या प्रोसेस है, पहले हायर किया जाता है एक इन्वेस्टमेंट बैंक को, दूसरे दूसरे स्टेप में फाइलिंग और अंडरराइटिंग की प्रक्रिया पूरी कर की जाती है, तीसरे में प्राइसिंग की प्रक्रिया पूरी की जाती है कि कितना प्राइस होगा, कितना लॉट साइज होगा, क्या इसका कोई प्राइस बैंड है। उसके बाद जो अगली प्रोसेस है वो होती है डिस्ट्रीब्यूशन की। यहाँ से समय निर्धारित हो जाता है तो इसी को मार्केट में लॉन्च कर दिया जाता है। ये सामान्यतया दो से पाँच सात दिन आठ दिन के बीच में समय दिया जाता है इशू को मार्केट में लॉन्च करने के लिए। उसके बाद एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है और कोई भी व्यक्ति ऑनलाइन माध्यम से, आजकल बहुत सारे तरीके हैं, आप स्टॉक ब्रोकर के माध्यम से या किसी बैंक के माध्यम से, बहुत तरीकों के माध्यम से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं IPO के लिए। इसके बाद जो छठा जो इसका प्रोसेस होगी share अलॉटमेंट। इसके बाद share को अलॉट किया जाता है और एप्लीकेशन के आधार पर देखा जाता है। अगर निवेशक इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है तो उसमें आपको आसानी से इसमें IPO में share मिल जाएंगे। लेकिन अगर इसमें कभी-कभी क्या होता है, ये ओवर सब्सक्राइब हो जाता है, तो उसके आधार पर यहाँ पर देखा जाएगा कि किस किस को ये share मिलता है। उसकी एक लॉटरी की प्रोसेस भी होती है या अन्य अनेक प्रोसेस भी होती हैं जिसके माध्यम से शेयर्स को अलॉट किया जाता है। और देखिए ये जो शेयर्स होते हैं IPO, ये रिटेल इन्वेस्टर्स को लगभग 35% दिए जाते हैं। और अगला जो इसका अंतिम बिंदु है वो है लिस्टिंग ऑन स्टॉक एक्सचेंज। और एक निर्धारित तिथि को यह share stock market में लिस्टेड हो जाता है और उसके बाद कोई भी व्यक्ति इसमें निवेश कर सकता है। तो इस प्रकार से IPO की एक प्रोसेस होती है। और अब हम यहाँ पर एक बहुत अच्छी वेबसाइट में देखेंगे कि किस प्रकार से IPO में आप निवेश कर सकते हैं और कौन-कौन सी प्रोसेस होती है, IPO के लिए कितना समय निर्धारित होता है, तो विस्तारपूर्वक आइए हम सबसे पहले चलते हैं एक बहुत ही अच्छी IPO से संबंधित वेबसाइट पर। फ्रेंड्स, आइए अब हम जानते हैं एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जिसमें आप IPO के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और उस वेबसाइट का नाम है चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम। तो यहाँ पर देखिए आप जो अपकमिंग ipos हैं उसके बारे में यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो जैसे देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक कुबेरान ग्लोबल, तो और ये लिस्टेड कहाँ होने वाली है देखिए बीएसई और एसएमई उन एक्सचेंज में लिस्टेड होने वाली है। और देखिए ओपन कब हो रही है 20 अप्रैल 2021 को, और क्लोज कब होगा ये IPO 27 अप्रैल 2021 को। इसका लॉट साइज है 6000 का और इश्यू प्राइस कितना है ट्वेंटी रुपीज़। इसका मतलब है अगर आप इस IPO में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कम से कम 6000 share लेने पड़ेंगे इसके, और आपको कितने धनराशि की आवश्यकता होगी बारह हज़ार रुपये की। और इसका जो साइज है वो कितना है देखिए वन पॉइंट वन टू करोड़। इसी प्रकार एक देखिए दूसरा यहाँ पर IPO आने जो आ चुका है उसका नाम है मैक्रोटेक, और देखिए ये बीएसई और एनएसई दोनों में लिस्टेड हुआ है। तो ये ओपन कब हुआ था 7 अप्रैल 2021 को, और क्लोज कब हुआ 3 दिन में 9 अप्रैल 2021 को। तो यहाँ पर देखिए जो ओपन और क्लोज का टाइम है इसी बीच में आप इसमें एप्लीकेशन अपनी फिल कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और कहीं पर आपको 8 दिन का समय मिल रहा है, कहीं 3 दिन का समय। अब देखिए इसका लॉट साइज कितना है 30 का, और इसका इश्यू प्राइस कितना है 486, यानी कि आपको इसके लिए कम से कम कितनी धनराशि की आवश्यकता पड़ेगी thirty into four eight six. और इसका जो इश्यू साइज है देखिए टोटल कितने के share यहाँ पर ये लोग IPO के माध्यम से देने वाले हैं आम जनता को 2500 करोड़ के। तो इस प्रकार यहाँ पर आप जो भी IPO अभी मार्केट में लॉन्च हुए हैं उसके बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही जो पहले के ipos हैं उसके बारे में भी आप इस वेबसाइट के माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार किसी IPO के बारे में आप यहाँ पर IPO सर्च, यहाँ पर सर्च करके भी उसके बारे में कंप्लीट जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। IPO की रेटिंग किस प्रकार से हुई है, ग्रे मार्केट प्रीमियम्स क्या है, ये सारी जानकारी भी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर ये जो तीन लाइनें दिख रही हैं इसमें हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे। तो इनके माध्यम से आपको यहाँ देखिए बहुत सारे यहाँ पर आपको IPO दिख रहे होंगे। जैसे देखिए मैक्रोटेक डेवलपर्स लिमिटेड, इनमें हम क्लिक करेंगे तो इसके बारे में डिटेल्ड जानकारी हमारे सामने आ जाएगी। साथ ही यहाँ पर कुछ और भी जानकारी दी गई है जो कि आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं अगर आपको किसी चीज़ के बारे में विस्तारपूर्वक जानना है। तो यहाँ पर देखिए अभी हम मैक्रोटेक डेवलपमेंट लिमिटेड में जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए अभी हमने यहाँ पर क्लिक किया मैक्रोटेक डेवलपर्स लिमिटेड IPO के बारे में। तो ये देखिए किसका है, लोधा डेवलपर्स IPO, इसकी डिटेल यहाँ पर है 7 अप्रैल 2021 से 9 अप्रैल 2021 तक ये ओपन हुआ था। तो IPO की डिटेल यहाँ पर, रिव्यूज यहाँ पर हम रिव्यूज में भी देख सकते हैं कि IPO कैसा रहा, क्या रहा। उसके बाद सब्सक्रिप्शन की डिटेल यहाँ पर हम जान सकते हैं। तो यहाँ देखिए उसके बारे में पूरी डिटेल आ रही है, कितना इसका रेवेन्यू है, और ये सारी चीज़ें हमें देखनी आवश्यक होंगी क्योंकि अगर हम इसमें निवेश करना चाहते हैं। और देखिए यहाँ पर इस कंपनी के बारे में सारी फाइनेंशियल जानकारी भी दी है, टोटल एसेट्स कितने हैं, टोटल रेवेन्यू कितना है, इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना है और ऑब्जेक्ट्स ऑफ द इश्यू, इस इश्यू के इनके ऑब्जेक्ट क्या हैं ये भी हम यहाँ से जान सकते हैं। इश्यू टाइप देखिए किस प्रकार का है, फेस वैल्यू कितनी है, IPO का प्राइस कितने से कितने के बीच में है, मार्केट लॉट कितने का है, ये सारी जानकारी यहाँ पर आपको इस वेबसाइट में प्राप्त हो जाएगी। लिस्टिंग कहाँ पर हुई है, बीएसई और एनएसई में, और इसका इश्यू साइज कितना है, ये सारी जानकारी यहाँ पर हम देख सकते हैं। देखिए और एप्लीकेशन इसमें कितनी हुई, साथ ही हम ये भी जान सकते हैं कि क्या हमें ये IPO मिलेगा अथवा नहीं मिलेगा। तो मिनिमम एक लॉट है, share तीस हैं, तो अमाउंट कट ऑफ कितना होगा, मैक्सिमम कितना है, ये सारी चीज़ें भी इसके बारे में यहाँ से हम सारी जानकारी इस वेबसाइट के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार अगर आपको किसी अन्य IPO के बारे में जानना है तो यहाँ उस IPO में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसी प्रकार की सारी डिटेल आपके पास आ जाएगी। तो जैसे चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम है, इसी प्रकार से अन्य वेबसाइट्स भी हैं जिनके माध्यम से आप एक प्रॉपर रिसर्च अवश्य करें। लेकिन अगर आप share market में पहली बार इन्वेस्ट कर रहे हैं तो IPO के माध्यम से निवेश करना बड़ा ही फायदेमंद होता है। अधिकांशतया जो IPO होते हैं वो लिस्टेड जो होते हैं अधिक रेट में ही होते हैं। जो जिस रेट में आप खरीद रहे हैं उससे अधिक ही रेट आपको मिलेगा। और आप चाहें तो जिस तारीख को IPO लिस्टेड हो रहा है share market में, उस तारीख को आप उससे एग्जिट भी हो सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हमने जाना IPO initial public offering के बारे में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, तुरंत आपको उसका जवाब दिया जाएगा। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके सामने दी गई बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि इस प्रकार के उपयोगी और महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।